SN Medical College की महिला चिकित्सक योग्यता गौतम मामले में गुरुवार को तत्कालीन सीओ के कोर्ट में बयान दर्ज किए गए। इस दौरान हत्या के बाद बरामद किए गए सामान को भी बारीकी से देखा गया। एक तरफा प्यार में पागल साथी चिकित्सक ने ही गोली मारकर योग्यता को मौत की नींद सुला दिया था।
SN Medical College की डॉक्टर योग्यता हत्याकांड में तत्कालीन सीओ चमन सिंह चावड़ा की गुरुवार को कोर्ट में गवाही हो गई है। इस दौरान दोनों पक्ष के अधिवक्ताओं की जिरह होनी थी, लेकिन दीवानी में मनाए गए काला दिवस के कारण जिरह नहीं हो सकी। तत्कालीन सीओ की गवाही के दौरान संबंधित थाने की पुलिस जुटाए गए साक्षी लेकर अदालत पहुंची, लेकिन जिरह न होने पर सामान भी नहीं खोला गया। अब इस मामले में 10 अक्टूबर को अधिवक्ताओं की जिरह होगी। वरिष्ठ अधिवक्ता एस एस चौहान का कहना है कि कोरोना काल में डॉक्टर विवेक तिवारी ने SN Medical College से कार में ले जाकर योग्यता की गोली मारकर हत्या कर दी थी। इस मामले में डॉक्टर विवेक तिवारी जिला जेल में निरुद्ध हैं। योग्यता हत्याकांड का मामला एसजीएसटी एवं अपर जिला जज द्वितीय की कोर्ट में चल रहा है। इस प्रकरण में योग्यता गौतम की तरफ से अधिवक्ता एस एस चौहान, प्रेम कुमार सिंह, प्रीति गुप्ता पैरवी कर रहे हैं। SEA NEWS के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।